Hello viewers, welcome back to my channel कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सभी एकदम प्रसन और स्वस्थ होंगे आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ अपनी कुछ और कोसा की साड़ियां शेयर कर रही हूँ ये सभी कोसा की साड़ियां मैंने 36 गड़ से खरी दी थी क्योंकि यहां का कोसा सबसे अच्छा होता है तो चलिए शुरू करते हैं आज का मेरा कोसा की साड़ियों का हौद तो फस्ट है ये ये प्रिंटेट कोसा की साड़ी है इसमें कोसा का थ्रेड थोड़ा कम है तो ये थोड़ा सौफ्ट है तो जिसमें जादा रहता है थोड़ा सा स्टिफ हो जाती है और ये ब्लीच करके करते हैं तो ये थोड़ा सा सॉप्ट हो जाती है तो ये प्रिंटेट साड़ी है इस तरह की इसमें जैसे सिल्क में प्रिंट रहता है उसी तरह का प्रिंट है पर इस साड़ी में साथ में ब्ला और इस तरह एका बॉडर है ऊपर और नीचे दोनो तरफ इस तरह का बॉडर है यह साड़ी में पहत चुकी हूं कई बार ड्राइ वाश हो गई तो यह थोड़ा सॉप्थ हो गई यह तो यह तो यह सोप्ट हो गई और इस इस तरह का इसमें ये बॉटर है, बहुत सुन्दर साड़ी है, मैं वेर करके साड़ी बगल में इसके क्लिप लगा दूँगी तो महां से आपको पता चेलेगा, अल ओबर साड़ी पूरी इसी तरह की है, इस तरह की, उपर इस तरह का बॉटर, बीच में इस तरह का प्रिंट और नीचे इस तरह का बॉटर, ऐसी साड़ी है, और ये साड़ी का पल्ला है, इस तरह से समय बेल जैसी डिजाइड वनी है बीच में इस तरह का प्रिंट है पहन के बहुत इच्छी लगती है साड़ी तो यह थी मेरी कोसा की प्रिंटेट साड़ी दूसरी है यह भी प्रिंटेट साड़ी है यह थोड़ी स्टिफ है क्योंकि इसमें कोसा का थ्रिट जाता है और यह साड़ी नहीं है इसमें भी ब्लाउस पीस नहीं आया था खाली साड़ी है तो यह देखिए इस तरह का प्रिंट है इसमें बेज कलर की कोसा कलर होता है तो यह देखिए इस तरह की बेज कलर की साड़ी है इसमें नेवी ब्लू कलर से इस तरह से बेल बनी है बीच में इस तरह का प्रिंट है, ग्रे कलर से इस तरह का बीच बीच में, पूरा इस तरह से प्रिंट बना है साड़ी में, पूरी ऐसी तिर्ची तिर्ची लेंग बनी ही पूरी साड़ी में, इस तरह का, आल उबर पूरा इसी तरह का प्रिंट है, और नीचे इस तरह का बॉर्डर है, और उपर भी इसी तरह का बॉर्डर है नीचे उपर दोनों तरफ इसी तरह का बॉर्डर है और पूरी साड़ी इसी तरह की है जैसे मैंने बताया है और यह साड़ी का पल्लू है इससे चारो तरह बॉर्डर बनी है फिर यह यहां वे इस तरह से लाइन्स बनी है ग्रे कलर से और यह पल्ले में बीच में इस तरह बड़े बड़े इस तरह का प्रिंट मैं क्योगे विजह से इस तरह से रॉइन लू कलर से यह इसका पल्ला है पहन के साड़ी बहुत अच्छी लगती है पूरी ओल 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 ओवर इस तरह की है और पल्ला मैंने भी दिखाया थार्ड है यह थार्ड एंगलास साड़ी जो है यह इस तरह की मजेंटा कलर की साड़ी है इस तरह की वेजेंटा कलर की साड़ी है और यह उल्प-उल्पी है थोड़ा साड़ी इस तरह की देखें अच्छी शाइनिंग है इसमें बहुत मेरी पहले की साड़ी है यह और इसमें इस तरह की बूते बने है यह वीविंग में है थ्रेड से इस तरह से थोड़ी थोड़ी दूर से पूरवर साड़ी में इस तरह की बूते बने है नीचे इस तरह का बॉडर है यह थ्रेड का बॉडर है वीविंग में है यह यलो कलर से और ब्लू कलर से इसी तरह का ऊपर भी है पॉडर और इसका पल् पिकॉक सा कलर है, तच्छा कॉंबिनेशन है ये, मेजेंटा और पिकॉक का, ये देखिए इसमें ये थ्रेट से पीच वीच में पूटियां बनी है, बार्डर बना है, वाइट कलर से येलो कलर से इस तरह की ये बीच वीच में देखिए, बहुत सुंदर, पुरा वीविंग म पुरा पल्ला है, ये पल्ला है, और वे इस तरह की है, बार्डर है इस तरह का उपर नीचे, वीच वीच में इस तरह के बूटी बनी है, पिकॉक कलर से, थ्रेट से, और ये पल्ला है, पूरी साड़ी इसी है, बहुत अच्छी लगती है साड़ी पहन के, इस साड़ी के साथ ब्लाउज आया था, पर इसका समस, ब्लाउज मझे मिल नहीं रहा है, मैं खोज रही थी, तो मैंने इसे पेर भी अपने दूसरे ब्लाउज के साथ किया थैसार्ए, तो इसी तरह का था, इस रमाओर का गॉस था, पिकॉप का लर का और उसमें स्लीव्स में धरेट का शाञ था, और नीचे, वॉटर, ये थी मेरी ती arthritis कोशा के साड़ी, ये थी मेरी कोशा के साड़ी, म मैं उम्मेor को साड़ी, उमीद करती है हूँ कि आप लोग और वीडियो पसंद आता है, तो प्लीज इसे अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिएगा, कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी सारिया कैसी लगती हैं, और मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं, और अगर आप लोगों को म मेरे वीडियो अच्छे लगने तो प्लीज मेरे चैनल SS कलेक्शन को जरूर सब्सक्राइब करिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार शुभरात्री